हाई गाईज वेलकम बैक टू बंस अगेन इस वीडियो में हम जानेंगे गुदमार्ग से निकलने वाले कुछ स्त्राव जैसे कि यहाँ पे खुण निकल सकता है, मवाद निकल सकता है और स्लेशम यानि कफ निकल सकता है, म्यूकस निकल सकता है तो इसके कौन-कौन से कारण तो यहाँ पे देखो जो रेक्टम होता है वो हमारा जो एनस का एरिया होता है मरलब कि हमारा गुदा का बाहरी हिस्सा होता है उसको बोलेंगे एनस और उसके अंदर का जो हिस्सा रहता है उसको बोलते है रेक्टम रेक्टम का एरिया है वो यहाँ पे हमारा जो बड़ी आत रहता है उसका end वाला हिस्सा होता है और जो हमारा एनस का एरिया होता है बाहरी गुदा का हिस्सा होता है उसका उपर का हिस्सा रहता है तो यहाँ पे देखो जो लेटरिन है उसके अंदर खून के आने का ये एक अक तो जादातर कुछ common causes है तो इसमें discuss करें तो पहला है hemorrhoid मरलब की piles का होना तो piles में कहा रहता है कि ऐसे जो हमारी rectum के area की जो खून की नलिया है वहाँ पे ऐसे dilated हो जाती है वो ऐसे बड़ी बन जाती है उसकी Susan बन जाती है तो उसको बोलते है piles तो इसकी वज़े से भी यहा पे anal fissure की बात करें जहाँ पे क्या रहता है कि जो एनस का area है गुदा के area के गुदा के area पे यहाँ पे एक ऐसे चोटा सा cut जैसा है ऐसे तीरा दरार जैसा बन जाता है तो इसको बोलते है anal fissure तो इसकी वज़े से भी यहाँ पे लेटरिन के अंदर खून आ सकता है आगे यहाँ पे बात करें तो fistula की condition होती है fistula in-no तो इस condition में भी यहाँ पे लेटरिन में खून आ सकता है जहाँ पे fistula in-no क्या रहता है तो यहाँ पे abnormal track बन जाता है ऐसे tube जैसा mark बन जाता है ऐसे रास्ता बन जाता है जो हमारी बाहरी जो एनस का area है मनलब की एनस के आसपास का area, जिसको बोलते है periannal area, और यहाँ पे अंदर का जो हिस्सा रहता है, इनस है, या फिर rectum का area है, तो यहाँ पे ऐसे mark बन जाता है, उनके बीच में, तो इसको बोलते है fistula in anis, तो इसकी विज़े से भी यहाँ पे लेटरिन के अंदर रहती है यहाँ पे हमारी बड़ी आथ है छोटी आथ है इसमें अलग-अलग रहता है हम यहाँ पे आप ऐसे समनलो कि यह हमारे जो आते रहती है उनकी सूजन वाली कंडिशन है तो इसकी वज़े से भी यहाँ पे हमारे लेटरिन में खूना सकता है आगे यहाँ पे बात करें तो कुछ और condition भी रह सकती है जैसे कि colon polyp की condition रहती है अभी polyp क्या रहता है तो polyp ऐसे एक growth होता है हमारी जो large intestine है colon है या फिर rectum है तो उनके अंदर ऐसे अंदर की lining होती है अंदर का परत रहता है तो उनके उपर ऐसे growth बन जाना तो इनकी वज़े से भी मलब की ऐसे polyp की condition की वज़े से भी यहाँ पर laterin के अंदर खून आ सकता है आगे यहाँ पर बात करें तो colorectal जो carcinoma है anal carcinoma है मलब की colon जो है बड़ी आथ है rectum जो है गुदा का अंदर का हिस्सा है तो इन सभी के carcinoma मलब की cancer की condition की वज़े से भी आप में जो laterin ने उसमें खून आ सकता है आगे बात करें तो यहाँ पर diverticular diseases diverticular क्या रहता है तो diverticular मलब की यहाँ पर आथ की जो दिवार है वहाँ पर ऐसे पाउच जैसा उभार बन जाता है जिसको बोलते है diverticular या फिर diverticulosis और उसकी करें तो coagulopathy मलब की हमारा जो खून जमने का process है वो यहाँ पर disturb होता है वो उसका यहाँ पर impairment होना वो अच्छे से हमारा जो खून है वो जमता है तो वो नहीं जमता तो उस condition की वज़े से भी यहाँ पर laterin के अंदर खून आ सकता है उसके अलादे के तो यहाँ पर infectius, gastroenteritis जहाँ पर virus है, bacteria या फिर parasite की वज़े से हमारा जो पेट है, आथ है तो उसमें Susan की condition रहना, उनका infection रहना तो इनकी वज़े से भी यहाँ पर laterin के अंदर खून आ सकता है आगे की condition है यहाँ पर angio dysplasia यहाँ पर कहा रहता है कि यह हमारी जो AV malformation की condition रहती है यह एक प्रकार की vascular abnormality है जहाँ पर कहा रहता है कि जो हमारी arterio venus, जो खून की नलिया है यहाँ पर veins है, arteries है वो यहाँ पर दूसरे के साथ ऐसे जुड़ जाती है जो छोटी खून की नलिया रहती है उनका यहाँ पर dilation हो जाता है वो ऐसे सूच जाती है इसकी वज़े से भी यहाँ पर lettering के अंदर खून आ सकता है आगे की condition है यहाँ पर ischemic colitis जहाँ पर कहा रहता है colitis मतलब की हमारी जो बड़ी आथ है, colon है तो उसकी susan रहती है और वो भी जो ischemia मलब की यहाँ पर lake of blood flow जो हमारा खून अच्छे से उसको नहीं मिलता जो colon है, बड़ी आथ है उसको तो उसकी वज़े से जो colitis रहता है inflammation की condition रहती है तो इसकी वज़े से भी यहाँ पर lettering के अंदर खूना सकता है, आगे बात करें तो solitary rectal ulcer जहाँ पर यह condition है, वो rare है तो यहाँ पर कह रहता है कि ऐसे ulcer ऐसे sore बन जाता है जो rectum का area है वहाँ पर तो इसकी वज़े से भी यहाँ पर lettering के अंदर खूना सकता है, radiational proctitis की condition है, मलब की यहाँ पर जो post radiation therapy यह जो है वो radiation therapy के बाद, complication के तोर पर जो proctitis देखने को मिलता है, मलब की यहाँ पर जो lining है rectum की, उसकी susan बन जाना, मलब की rectum की susan बन जाती है, तो इसकी वज़े से भी यहाँ पर lettering के अंदर खूना सकता है आगे बात करें तो rectal variceus तो यहाँ पर कहा रहता है कि जो गुदमार्ग की sub mucosal vein है वो ऐसे dilated बन जाती है ऐसे torturous, उनका ऐसे susan जाना, तो इसको बोलते है rectal variceus, तो इनकी वज़े से भी यहाँ पर lettering के अंदर खूना सकता है आगे यहाँ पर बात करें तो mical diverticulum, मतलब की यह एक प्रकार की congenital, यह एक प्रकार की जन्मजात होने वाली बिमारी है जहाँ पर कहा रहता है कि जो छोटी यहाँ थे उसके lower part में, मतलब की नीचले हिस्से में ऐसे out poaching होना है ऐसे bulge बन जाता है, ऐसे उभार बन जाता है तो इसको बोलते है mical diverticulum और इसकी वज़े से भी यहाँ पर बच्चों के अंदर ऐसे lettering के अंदर खूनाता है, आगे बात करें तो STDs मतलब की sexual transmitted diseases जहाँ पर gonorrhea है तो lymphogranuloma venerium है तो इनकी वज़े से भी यहाँ पर लेटरिंग के अंदर खून आ सकता है इसके साथ में यहाँ पर पस भी निकल सकता है मवाद भी निकल सकता है यहाँ पर कुछ terminology होती है जैसे कि hematochisia की condition तो hematochisia में कहा रहता है कि यहाँ पर जो fresh blood निकलता है एनस से तो उसको बोलते है hematochisia अगर यहाँ पर black और terry श्टूल निकलता है तो उसको बोलते है melena rectal bleeding में जो खून आता है वो यहाँ पर मल के साथ में भी आ सकता है मल के उपर, स्टूल के उपर भी आ सकता है toilet paper में भी आ सकता है थैंक यू